हेलो दोस्तों, मेरा नाम है dr kunal और आज हम बात करने वाले हैं yes power pack power notes की। यस, बात करेंगे, कंप्लीट करेंगे अपना chapter cell cycle Cell Division और इस अमेजिंग NCERT based KT's power notes के साथ इस पर्टिकुलर चैप्टर के ऊपर अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाएंगे बेटा, है ना। कितना बड़ा है यार, बस वन एंड हाफ पेज का तो है, इसे बार बार रिवाइज करो और इसके थ्रू एनसीईआरटी के ऊपर अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाओ। बेटा मैं अंत में बोलना, बोलना भूल जाता हूँ, तो प्लीज अगर आप सपोर्ट करना चाहते हो आपके KT सर को तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सही बात है, ताकि वीडियो भाई बाकी और भी बच्चों के साथ ये वीडियो शेयर करें। चलो शुरुआत कर रहे हैं NCERT based KT's power notes present cell cycle और Cell Division की। बात हो रही है कि सेल किस तरीके से डिवाइड होता है, एक सेल से दो सेल कैसे बनते हैं। तो what is cell cycle? During cell division DNA replication, cell growth takes place. दो चीजें होती है, एनसीईआरटी का कहना है, दो चीजें होती है Cell cycle में, मतलब जब सेल डिवाइड होता है तो एक तो भाई डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, डीएनए रिप्लिकेट होता है और उसके बाद सेल की ग्रोथ भी वहां पे कैरी आउट होती है। Although the cell growth in terms of cytoplasm increase in, is a continuous process. NCERT कहती है साइटोप्लाज्म तो बढ़ना, उसमें एडिशन होना, उसमें मॉडिफिकेशन होना, ये तो कंटिन्यूअस प्रोसेसिंग है। जबकि DNA synthesis occurs only during one specific stage in cell cycle. कौन सी स्टेज है जहाँ पे बात होती है डीएनए के रिप्लिकेशन, उसके बारे में भी बात करेंगे। अब ड्यूरेशन ऑफ Cell cycle की अगर हम बात करें तो यूकैरियोटिक सेल जैसे अपना सेल 24 आवर में डिवाइड कर जाता है। अगर ईस्ट की अगर हम बात करें तो 90 मिनट्स में ही ये डिवाइड कर जाता है, दैट इज 1.5 घंटे में। और अगर इकोला की अगर हम बात करें तो आप कहोगे तो ये तो एनसीईआरटी में नहीं दिया, दिया है बेटा molecular basis of inheritance chapter में, अराउंड 20 मिनट की उसकी लाइफ साइकिल होती है, मतलब Cell cycle होती है। सही है बेटा, ओके। चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं, बात कर रहे हैं what are the phases of cell cycle. The cell cycle divided into two basic phases. एक होता है भाई इंटरफेज जो कि अराउंड 23 आवर्स के लिए चलता है, और एक होता है माइटोटिक सेल, माइटोटिक फेज जो कि एक घंटे के लिए यहाँ पे ही चलता है। देखते हैं बेटा डिटेल में, धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। सो, ये इंटरफेज मतलब क्या है यार, तो देखो इंटरफेज में होता क्या है, जो 23 आवर्स 23 घंटे के लिए चल रहा है, एक्चुअल में क्या हो रहा है, तो यहाँ पे सेल को डिवाइड करने के लिए प्रिपेयर किया जा रहा है। तो सेल तीन स्टेज में से यहाँ पे पास आउट होता है, जी वन फेज, एस फेज और जी टू फेज। जी वन फेज में क्या होता है, cell is metabolically active, cell grows continuously. तो यहाँ पे जो अपना सेल है बेटा, ये सेल सबसे पहले ग्रो होना शुरू हो जाता है। लेट्स से कि ये एक सेल है, सबसे पहले ये डिवाइड करना चाहता है तो ये सेल जो है ग्रो करना शुरू कर देगा। This is called the G one phase. Then comes the S phase. S मतलब सिंथेटिक फेज। सिंथेटिक फेज में होता है synthesis of DNA takes place. DNA amount doubles, the chromosome number remains same, centriole duplicates. इसका मतलब क्या है? सो लेट्स से कि यहां पे इसके पास भाई इस तरीके से क्रोमोसोम था, अब इस एक क्रोमोसोम में एक डीएनए था इसके पास, अब ये एस फेज में चला गया तो यहाँ पे दो क्रोमोसोम है के हो गए, तो क्रोमो डीएनए डुप्लीकेट हो गया, क्रोमोसोम सेम है क्योंकि सिस्टर क्रोमेटिड जो है अभी भी जुड़े हुए हैं। तो यही बात यहाँ पे हो रही है कि यहाँ पे DNA doubles, the chromosome number remains, the centrioles जो यहाँ पे आजू बाजू में रहते हैं सेंट्रियोल वो भी डुप्लीकेट हो जाते हैं। जी टू फ़ेज़ में सेल और ज़्यादा ग्रो करने लगता है, जी टू फ़ेज़ में सेल ऐसे ऐसे ग्रो करने लगता है। तो बेसिकली हमने क्या किया, इंटरफेज में डीएनए का कंटेंट डबल कर दिया। अब एक क्वीसन स्टेज मतलब क्या है, जी ज़ीरो फ़ेज़ मतलब क्या है, देखते हैं। अब कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं यार, जी वन फ़ेज़ को छोड़ देते हैं। मतलब बेसिकली क्या हो रहा है कि ऐसी एक साइकिल चल रही है, जी वन है ना, उसके बाद जी वन, उसके बाद क्या हो रहा है यहाँ पे एस फ़ेज़ आ रहा है ना, बीच में एस फ़ेज़ आ रहा है, फिर आ रहा है जी टू फ़ेज़, और उसके बाद यहाँ पे सेल डिवाइड हो जाता है ऐसे, है ना, और फिर से जी वन है जी टू ऐसे चलता रहता है। कुछ सेल क्या करते हैं, ये जी वन को एग्जिट कर लेते हैं। Some cell exit the G one phase, ये जी वन से बाहर चले गए। Remains metabolically active but no longer proliferate unless called on to do so depending on the requirement of the organism. कुछ सेल जीवन से बाहर चले जाते हैं, वो आगे मतलब आगे की स्टेज नहीं फॉलो कर रहे हैं, ऐसे भी कुछ स्टेज होते हैं। तो हम कह रहे हैं कि भाई ये जी ज़ीरो फ़ेज़ में जा चुका है, ये सेल जी जी ज़ीरो फ़ेज़ में जा चुका है, क्विसन स्टेज में जा चुका है, ऐसे बात हम करते हैं। कुछ सेल ऐसे होते हैं, some cell exit the G one stage and never divides again. कुछ सेल अभी हमने देखा कि जीवन को एग्जिट करके गए और वो फिर से, फिर जब भी जरूरत पड़ती है तो वो फिर से यहाँ पे S phase, G two phase ऐसे कंटिन्यू कर देंगे जब जरूरत पड़ेगी तो। लेकिन कुछ सेल ऐसे होते हैं जो एक बार जीवन को एग्जिट कर लिया तो फिर से Cell cycle में आएँगे ही नहीं, जैसे कि हार्ट सेल्स, न्यूरॉन्स हो गए। सही बात है, तो ये बात है भाई। तो हम कहते हैं कि ये जो सेल है ये G zero phase that is quiescent stage में जाने वाले सेल्स है, सही है। अब देखो, some cell exit the G one stage remains metabolic active but no longer proliferate unless called on to do so. जैसे कि बोन सेल हो गया, जैसे कि मान लो बोन का जब फ्रैक्चर हो जाता है तभी बोन वहाँ पे जुड़ना शुरू करता है, तो वो जो सेल था जी जीरो फ़ेज़ में चला गया था, अब फ्रैक्चर हुआ, अब उसको बोला गया कि भाई तू अब डिवाइड कर, तो वो आ जाएगा इस पर्टिकुलर ऊपर के लाइन को दर्शाता है। जबकि न्यूरॉन के सेल, हार्ट के सेल, ये भाई एक बार Cell cycle को एग्जिट करके फिर से डिवाइड नहीं करते। इसलिए कभी किसी को अगर पैरालिसिस हो जाता है तो भाई वो रिकवर क्यों नहीं करता, क्योंकि नौ न्यूरॉन से नए नहीं बनते, एक सेल से दूसरा न्यूरॉन नहीं बनता है बेटा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हो रही है यहाँ पे, सही है। ओके, अब अपन आगे बढ़ रहे हैं, चलो now let's talk about mitotic cell division is only seen in diploid somatic cell. बात हो रही है कि माइटोसिस जो है डिप्लॉइड सेल्स में ही होता है, but there are some exception, जैसे कि male honey bee and plant, some plants that can show the mitotic division in both haploid और डिप्लॉइड सेल में ये माइटोटिक डिवीजन शो करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लांट किंगडम ने हमने पढ़ा भी है। अब ये माइटोसिस को डिटेल में पढ़ते हैं यार। अब इसमें क्या हो रहा है, हमने इंटरफेस तो पढ़ लिया, इंटरफेस के बाद आ रहा माइटोसिस जहां पे सेल एक्चुअल डिवाइड कर रहा है। The M phase starts with the nuclear division. यहाँ पे क्या होता है, न्यूक्लियस का डिवीजन होगा, कैरियोकाइनेसिस के मतलब न्यूक्लियस हम उसे कहते हैं, and usually ends with the division of the cytoplasm, फिर साइटोप्लाज्म भी डिवाइड कर जाएगा। Since the number of chromosome in the parent and progeny is the same, it is called as the equational division. बात क्या हो रही है यहाँ पे, ये जो सेल था, ये जो यहाँ पे जो सेल है, ये सेल भाई रुक जा, ये जो सेल है, एक सेल के पास है 46 क्रोमोसोम, ये सेल डिवाइड करेगा, जो नए सेल बनेंगे उसके पास भी 46 46 क्रोमोसोम होंगे। तो हम कहते हैं कि ये जो माइटोसिस है इक्वेशनल डिवीजन है, मतलब इसका नंबर इसका नंबर सेम है, ये बात हम कर रहे हैं। Karyokinesis involves the four stages. ये जो न्यूक्लियस का जो डिवीजन हो रहा है यहाँ पे, मतलब बेसिकली न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम का जो सेपरेशन वगैरह सब कुछ चीजें हो रही है, इट इज कॉल्ड एज, मतलब उसे हम कैरियोकाइनेसिस कह रहे हैं। और उसमें फोर स्टेजेस हम डिफरेंशिएट करते हैं, एक है प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। इसका मैंने सिंपल सी ट्रिक बताई थी with no offence. Professor is mad, prophase, metaphase, anaphase and telophase. सही बात, बढ़ रहे आगे। चलो now let's talk about the prophase. It starts with the condensation of a chromosome. Chromosome ऐसे बिखरा पड़ा था, उसको कंडेंस कर लिया जाता है। बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो सेल है बेटा, ये जो सेल है, इस सेल में जो यहाँ पे क्रो, जो यहाँ पे क्रोमोसोम जो है ऐसे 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 बिखरा पड़ा था, बेसिकली डीएनए जो था वो कॉइल होने लगता है, है ना, वो कॉइल होने लगता है और धीरे धीरे वो कंडेंस होने लगता है, वो ऐसे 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 कंडेंस होने लगेगा। Centrosome move towards the opposite poles of the cells. इनका डुप्लीकेशन हो चुका है इसके पहले, अब वो अपोजिट पोल के पास जाते हैं। Each centrosome radiates out microtubules called as asters. ये एस्टर रिलीज करते हैं, माइक्रोट्यूबुल्स रिलीज करते हैं। The two asters together with the spindle fibre forms the mitotic apparatus. Asters मतलब क्या है यार, कि यहाँ पे माइक्रोट्यूबुल्स ऐसे ऐसे आपको निकलते हुए दिखाई देंगे, कुछ ऐसे ऐसे स्पिंडल फाइबर निकलते हुए दिखाई देंगे, जिसे हम एस्टर्स कह रहे हैं। At the end of the prophase, Golgi complex, endoplasmic reticulum, nucleolus and nuclear envelope disappear हो जाएंगे। क्या क्या डिसअपियर हो जाएगा? गोल्जी कॉम्प्लेक्स, ये जो सेल ऑर्गेनेल है डिसअपियर हो जाएंगे। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, साइटोप्लाज्म से चीजों को हटा रहे हैं, क्योंकि हम क्रोमोसोम को यहाँ पे हमने डुप्लीकेट तो कर लिया डीएनए, उनको हम अच्छे से सेपरेट करना चाहते हैं दो सेल में। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँ तो देख सकते हैं हम कि यहाँ पे क्या बात हो रही है। So let's talk about, uh, yes prophase बेटा। ओके, कहा गया भाई प्रोफेज, आ जा तू प्रोफेज। हाँ यस, तो एक बार मैं दिखा देता हूँ कि एक्चुअली क्या हो रहा है यहाँ पे। हाँ तो यहाँ पे देखो बेटा, है ना, ये तो बात हमने देख ली है, इसकी बात नहीं हो रही है। हाँ तो यहाँ पे देखो क्या होता है। सो, यहाँ पे condensation of the chromatin begins, centriole move towards the opposite pole. ध्यान से देखो क्या हो रहा है, कंडेंसेशन ऑफ द क्रोमेटिन, ये देखो क्रोमेटिन कंडेंस होने लगता है, सेंट्रियोल जो है, ये देखो सेंट्रियोल जो है ये अपोजिट पोल के पास मूव कर जाते हैं, Golgi complex endoplasmic reticulum nucleus disappear हो जाते हैं कुछ इस तरीके से, न्यूक्लियर एनवेलप भी डिसअपियर हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे डू नॉट डिसअपियर, इस फेज में डिसअपियर नहीं होता। यह है सेंट्रोसोम जिसके बाद दो सेंट्रियोल परपेंडिकुलर एक दूसरे के ऊपर लगे पड़े हैं, सही बात है। अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, ये देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये यहाँ से माइक्रोट्यूब्यूल्स निकल रहे हैं, सही बात है, सेंट्रोजोम से, सेंट्रोजोम से माइक्रोट्यूब्यूल्स निकल रहे हैं। ये कुछ माइक्रो इस साइड में भी निकल रहे हैं जिसे हम एस्ट्रस कह रहे हैं। तो ये मैं बात कर रहा था, यहाँ पे एस्ट्रस फॉर्मेशन होता है जो क्या करता है, यहाँ पे देखो सेंट्रियोल के ऊपर जो काइनेटोकोर होता है वहां पे microtubule that is spindle fibre जाके अटैच होते हैं और ये क्रोमोसोम कुछ इस तरीके से सेपरेट हो जाता है। कहाँ पे सेपरेट होता है वो हम देखेंगे अभी, वो कहाँ पे सेपरेट होता है वो भी हम देखेंगे। चलो, तो ये बात हमने कर ली। Now let's talk about metaphase के बारे में बात करते हैं। So condensation of chromosome is completed and they can be observed clearly under the microscope. बहुत कंडेंस हो चुके हैं तो माइक्रोस्कोप में आप उनको देख सकते हो। Spindle fibre attach to the kinetochore of the chromosome, अभी मैंने दिखाया था। Chromosome are move, chromosome are move to the spindle equator and chromosome are moved to spindle equator and get aligned along the metaphase plate through the spindle fiber to both the poles. यहां पे जो क्रोमोसोम्स हैं ये अलोंग द इक्वेटर अलाइन होना शुरू हो जाते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे देखते हैं, देखो, सो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, देखो, सो ये है क्रोमोसोम्स, यहां से देखो स्पिंडल फाइबर निकले और वो क्या हो रहा है देखो यहाँ पे, ये जो क्रोमोसोम्स है अलोंग द इक्वेटर अलाइन हो रहे हैं, सही बात है, right. The plane of alignment of chromosome it is called as a metaphyseal plate. हम कह रहे हैं कि ये मेटाफाइसियल प्लेट का यहाँ पे फॉर्मेशन हो चुका है। बात करते हैं एनाफेज की। एनाफेज में द क्रोमोसोम सेपरेट्स और segregate to form two daughter chromatids. Centromere split हो जाता है, क्रोमेटिड्स सेपरेट हो जाते हैं, chromatids move towards the opposite pole, chromatids move towards opposite pole. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, एनाफेज में देखो क्या हो रहा है, ये जो सेंट्रोमियर है स्प्लिट हो रहा है बेटा, ध्यान से देखो, सेंट्रोमियर बीच में से स्प्लिट हो रहा है, क्रोमोसोम अपोजिट पोल के पास यहाँ पे मूव कर जा रहे हैं। हम कहते हैं कि एनाफेज में एना क्रोमोसोम को सेपरेट करती है, इस तरीके से हमने इसको याद रखा था। बढ़ते हैं आगे, सही है, चलो, बट इसको बहुत ही बेहतर विजुअल के साथ दिया है, अगर आपको थोड़ी भी दिक्कत जा रही है तो आप उस पर्टिकुलर वीडियो को देख सकते हैं। बात करें टीलोफेज के बारे में। टीलो मतलब एंड, हम एंड वाली फेज को टीलोफेज कहते हैं। Chromosomes cluster at the opposite spindle poles and their identity is lost as discrete element. सही। Chromo nuclear envelope develops around the chromosome clusters, nuclear envelope develops around the chromosome clusters at each pole forming two daughter nuclei. उसके बाद न्यूक्लियर एनवेलप यहाँ पे डेवलप होना शुरू हो जाएगा। अगर मैं फिर से ये भी आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे देख सकते हैं। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो ये जो क्रोमोसोम यहाँ पे सेपरेट हो चुका है, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो ये क्रोमोसोम्स है, chromosome lost their identity as a discrete element, क्योंकि क्रोमोसोम है धीरे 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 फिर से अनवाइंड हो रहे हैं, क्रोमोसोम फिर से अनवाइंड हो रहे हैं, और उसके बाद यहाँ पे देखो न्यूक्लियर एनवेलप फॉर्म हो जाता है, धीरे धीरे endoplasmic reticulum Golgi body appear हो जाते हैं टीलोफेज में। सही बात है बेटा, ओके चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं।
ओके, सो टीलोफेज में जो चला गया था वो फिर से वापस आ गया, घर में लौट, लौट आए है वो, सही बात है। अब बात करते हैं साइटोकाइनेसिस की। Cytokinesis is separation of a cytoplasm. मैं इसका भी आपको विजुअल दिखा देता हूँ, कोई बात नहीं है। सो साइटोकाइनेसिस एनिमल सेल में क्या होता है, किस तरीके से साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है, देखो। A furrow appear in the plasma membrane which gradually deepens and ultimately joins in the center, dividing the cell cytoplasm into two. This is called as a centripetal cytokinesis. जबकि प्लांट सेल में क्या होता है, देखो, cell plate that represent the middle lamella between the walls of the two adjacent cell appear in the center of the cell and grows outward to meet the existing lateral walls called as centrifugal cytokinesis. So animal में सेंट्रीपिटल, प्लांट सेल में सेंट्रीफ्यूगल साइटोकाइनेसिस। ये क्या है, ये क्या है, चलो इसको भी देख लेते हैं जल्दी से। चलो ये देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, देखो कि किस तरीके से साइटोकाइनेसिस हो रहा है। देखो इसको थोड़ा आगे कर देते हैं, हाँ ये सब हमने बातें कर ली है ऑलरेडी। देखो सेंट्रीपिटल मतलब क्या, ये रहा, हमने क्या किया, न्यूक्लियर एनवेलप भी डेवलप यहाँ पे कर लिया है। सेंट्रीफ्यूगल मतलब क्या, देखो एनसीईआरटी क्या कहते हैं, फरो अपीयर होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसे नीचे डीप डाउन हो रहे हैं जिसे फरो कह रहे हैं, ओके, और धीरे धीरे फरो यहाँ पे ज्वाइन हो जाता है, एक सेल से दो सेल यहाँ पे फॉर्म हो जाते हैं, राइट, बिल्कुल सही बात है। This is called as centripetal cytokinesis, क्योंकि सेंटर की तरफ आ रहा था फरो इसलिए। अब प्लांट सेल में देखो क्या होता है, प्लांट सेल में सेंट्रीफ्यूगल है, यहाँ पे कुछ तो देखो क्या होता है, सेल प्लेट और मिडल लैमिला यहाँ पे क्या हो रहा है, अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, तो हम कह रहे हैं यहाँ पे this is a centrifugal cytokinesis, सही बात है। इस तरीके से यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल साइटो मतलब बीच में से बनना शुरू हुआ, आउटवर्ड डायरेक्शन में वो गया है, सही है, बीच में बनना शुरू हुआ, आउटवर्ड डायरेक्शन में गया है। ये बात हो रही है सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल की, सही है। तो वही बात यहाँ पे हुई कि प्लांट सेल में सेंट्रीफ्यूगल, एनिमल सेल में सेंट्रीफ्यूगल साइटोकाइनेसिस आपको दिखाई देता है, सही बात है। Okay, now in some organism karyokinesis is not followed by the cytokinesis. कभी कभी न्यूक्लियस तो डिवाइड कर जाता है, मतलब एक न्यूक्लियस से दो दो न्यूक्लियस बने, लेकिन साइटोप्लाज्म डिवाइड नहीं करता, तो हमें उस साइटोप्लाज्म में दो दो न्यूक्लियस दिखाई देंगे, एक ही साइटोप्लाज्म में, मतलब कई सारे न्यूक्लियस दिखाई देंगे, मतलब सेल मल्टी न्यूक्लिएटेड हो जाएगा। ऐसे कौन से सेल है, वो है liquid endosperm in coconut, it is a free nuclear endosperm जिसे हम कहते हैं, वो है आपको और भी आगे आएगा, उसके बारे में हम बात करेंगे कि karyokinesis is not followed by cytokinesis as a result of multinucleated condition arises leading to the formation of syncytium, इसे हम सिंसिटियम भी कहते हैं, जैसे कि मसल से। बात करते हैं माइटोसिस का सिग्निफिकेंस क्या है। A very significant contribution of mitosis is cell repair. Main बात तो है इसका कि सेल रिपेयर में आपकी हेल्प कर देता है भाई। Okay, the cell of the upper layer of the epidermis, that is cells of lining of the gut, the blood cells are being constantly replaced. जैसे हम नहाते हैं अपने ऊपर की लेयर में नई नई बनते रहते हैं एवरीडे, आपके पेट के सेल्स हो गए, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के, आप फूड ले रहे हो तो सेल डैमेज होते रहते हो, तो क्योंकि फूड पास हो रहा है तो वो सेल कंटिन्यूसली रिप्लेस हो रहे हैं माइटोटिक डिवीजन के through. Mitotic division in the meristematic tissue results in the continuous growth of plants throughout their life. ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का डिवीजन की वजह से ही plant cell throughout the life grow कर पाता है। सही बात है, ओपन फॉर्म ऑफ ग्रोथ हम उसे कहते हैं। बात करते हैं मियोसिस की। Meiosis results in the formation of a haploid cell. Mitosis में क्या हुआ, डिप्लॉइड सेल ही बना, यहाँ पे हैप्लॉइड सेल बनते हैं। Meiosis reduces the chromosome number by half, it is called as reductional division. Meiosis involves two sequential cycles of the nuclear and cell division called as meiosis 1 or meiosis 2, but only one cycle of a DNA replication. Cell एक ही बार, डीएनए एक ही बार रिप्लिकेट होगा, लेकिन सेल दो बार उसमें डिवीजन होगी। ये बात यहाँ पे की जा रही है। कैसे होता है सब कुछ देखेंगे। Meiosis 1 is initiated after the parental chromosome have replicated to produce identical sister chromatid S phase. S phase में डीएनए का अमाउंट डबल हो गया, उसके बाद यहाँ पे मियोसिस 1 का शुरुआत होगी। Meiosis involves the pairing of a homologous chromosome and the recombination between non-sister chromatids of a homologous chromosome. यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन होता है, वो सब हम देखेंगे। 4 haploid cells are formed at the end of a meiosis. Mitosis से दो सेल बने, मियोसिस से चार हैप्लॉइड सेल बनते हैं। सो मियोसिस 1, प्रोफेज 1 क्या है देखो, leptotene, chromosomes compact and becomes gradually visible under light microscope. So prophase को भी हम यहाँ पे डिवाइड करते हैं। पहला फेज लेप्टोटीन कहते हैं, जहां पे क्रोमोसोम का कॉम्पैक्शन हो रहा है। जाइगोटिन में मैंने आपको बताया था कि होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर कर देते हैं, पेयर हो जाते हैं, जिसे हम सिनेप्सिस कह रहे हैं। जाइगोट में होमोलोगस क्रोमोसोम स्टार्च पेयरिंग, जिसे हम सिनेप्सिस कहते हैं। Chromosome synapsis forms a synaptonemal complex visible under the electron microscope. यहाँ पे क्या होगा, होमोलोगस क्रोमोसोम एक दूसरे के पास आएंगे, जिसे हम सिनेप्स कहेंगे। दोनों के बीच में सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बनेगा। This synaptonemal complex is called as a bivalent और टेट्राड। ऐसे क्रोमोसोम को हम बाइवैलेंट या टेट्राड कहेंगे। बेटा चलो एक बार देख लेते हैं, क्योंकि इसके विजुअल्स नहीं देखोगे तो फिर बेटा समझ भी नहीं आएगा, है ना, फिर दिक्कत जाएगी अपने को। चलो देखो लेप्टोटीन में क्या हो रहा है, देखो ये देखो क्रोमोसोम यहाँ पे कंडेंस हो रहा है। फिर जाइगोटीन में क्या हो रहा है, देखो ऐसे क्रोमोसोम आपको दिखाई देगा। फिर जाइगोटीन में क्या होता है, होमोलोगस क्रोमोसोम देखो पेयर बना देते हैं, सही बात है। ओके भाई साहब, यहाँ पे क्या हो रहा है, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स बन रहा है दोनों के बीच में। ओके, फिर क्या हो रहा है, देखो ये जो प्रोसेस ऑफ पेयरिंग है इसे हम सिनेप्सिस कहते हैं। ये जो बना इसे हम कहते हैं बाइवैलेंट या टेट्राड। ये क्या है, ये एक बाइवैलेंट है जिसके पास चार क्रोमेटिड्स है, तो हम कहते हैं दिस इज ए टेट्राड, चार। सो दिस इज वन बाइवैलेंट और फोर, मतलब एक बाइवैलेंट है और ये एक टेट्राड है, सही बात है। This is called as one bivalent और वन टेट्राड। टेट्राड क्यों कहा, क्योंकि उसके बाद चार क्रोमेटिड्स है इसलिए, सही बात है। सो दिस इज वन बाइवैलेंट और वन टेट्राड ही हम इसे कहते हैं। ओके, ये तो रहा जाइगोटीन के बारे में। फिर क्या होता है, देखो पैचिटीन में, ये देखो पैचिटीन में देखो क्या होता है, ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम में पेयर बना था पैचिटीन में हम कहते हैं पैकेट एंड क्रॉसेस। यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर होता है और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो रहा है। इसका जेनेटिक मटेरियल ये ले रहा है, उसका जेनेटिक मटेरियल ये ले रहा है। देख, देखते हैं, देखो किस तरीके से होता है। ये देखो भाई पैचिटीन में क्या क्या हो रहा है आगे। फिर पैचिटीन में जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज कर दिया है, पता है क्या? ये जो डार्क ब्लू, ये इसका इसका क्रोमोसोम है, इसका जेनेटिक मटेरियल जी इसके पास अब चला गया। ये हुआ पैचिटिन में। डिप्लोटिन में दीपक आता है, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स को डिसॉल्व कर देता है। और अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे देखो डाइकाइनेसिस होता है, जिसे हम कहते हैं टर्मिनलाइजेशन ऑफ द कायज्मा। कुछ इस तरीके से क्रोमोसोम्स आर फुल्ली कंडेंस्ड और because the chromosome move apart a little bit, terminalization of the chiasma occurs. ये बात यहाँ पे होती है। टर्मिनलाइजेशन ऑफ कायज्मा मतलब क्या? ये देखो कायज्मा हम इसे कहते हैं क्रॉसिंग ओवर को। अब ये नीचे चला जा रहा है, क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं, देखो दोनों ने एक दूसरे का जेनेटिक मटेरियल यहाँ पे एक्सचेंज कर लिया है। सही बात है। ऐसे कई सारे आपको दिखाई देंगे क्रॉसिंग ओवर एक ही क्रोमोसोम के ऊपर। सही बात है। देखो यार यहाँ पे क्या बात है, तो जाइगोटिन में आपको पता चलेगा कि भाई बाइवेलेंट टेट्राड बनते हैं। पैचिटिन में क्या होता है, this phase last longer as compare to previous stage, बहुत इंपॉर्टेंट है। टेट्राड यहाँ पे क्लियरली विजिबल हो जाते हैं, इसके पहले बने लेकिन विजिबल यहाँ पे हो रहे हैं। This stage is characterized by appearance of the recombination nodule, जो यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन हो रहा है उसे हम रिकॉम्बिनेशन नोडुल कहते हैं। The site at which the crossing occurs between non sister chromatid of the following, ये जहाँ पे क्रॉस ओवर हो रहा था ना उसे हम रिकॉम्बिनेशन नोडुल भी कहते हैं। सही बात है। ओके, अब बात करते हैं आगे, फिर क्या हो रहा है देखो पैचिटिन में क्रॉसिंग ओवर हो रहा है। क्रॉसिंग ओवर मतलब क्या है? Exchange of genetic material between the two homologous chromosome takes place. It is a enzyme mediated process. कौन सा एंजाइम है? Recombinase enzyme. It leads to the recombination of a genetic material. सही बात है। ओके, नाउ देखो डिप्लोटीन में क्या होता है, दीपक आता है, dissolution of the synaptonemal complex कर देता है। Homologous chromosome separate except at the site of crossing over. This X structure is called as chiasma. सही बात है, इसे हमने कायज्मा कहा। In oocytes of some vertebrate, diplotene can last for months or years. Human reproduction में भी दिया है। तो ये है डिप्लोटीन जहां पे वो अरेस्ट हो चुका था उस साइट। डायकाइनेसिस में देखो क्या होता है, टर्मिनलाइजेशन ऑफ अ कायज्मा होता है। डायकाइनेसिस में क्या हो रहा है, जो कायज्मा बन चुका था उसका टर्मिनलाइजेशन हो रहा है। एक तरीके से ऐसे देखो कि कायज्मा मूव कर रहा है, काइनेसिस मतलब मूव करना, वो टर्मिनल एंड के ऊपर जा रहा है। न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर एनवेलप, ये सब डिसअपियर हो जाते हैं। प्रोफेज में ही है, देखो प्रोफेज में मतलब बड़ा इलेबोरेटिव है। मेटाफेज में क्या होता है देखो, मेटाफेज में यहाँ पे bivalent chromosome align on the equatorial plate, जब we met at the equator, ये अपनी ट्रिक भी है इसकी। Microtubule form the opposite poles of the spindle attach to the kinetochore of a homologous chromosome, यहाँ पे आके अटैच हो जाते हैं। सही बात है। ओके भाई साहब, नाउ एक मिनट, हाँ सो चलो एनाफेज में क्या होता है आपको पता है, एनाफेज में क्रोमोसोम सेपरेट हो जाते हैं। Sister chromatid remain associated at their centre, sister chromatid separate नहीं हुए हैं, सिर्फ क्रोमोसोम सेपरेट हुए हैं। टीलोफेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अपीयर हो जाती है, न्यूक्लियस रीअपियर हो जाता है, साइटोकाइनेसिस अब होगा and the result is called as dyad of cell. दो सेल्स बनेंगे जिसे हम डायड ऑफ सेल्स कहते हैं। देखते हैं ये भी, ये भी देख लेते हैं जल्दी से।
ओके, मैं थोड़ा स्पीड फास्ट रखता हूँ क्योंकि इस चीजों को हमने सब पढ़ा है, इसलिए स्पीड फास्ट रख रहा हूँ। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा। ओके, सो यहाँ पे देखो, ये आपको पता है इस तरीके से टर्मिनलाइजेशन ऑफ द काइज्मा हुआ। अब ये क्रोमोसोम ऐसे अलाइन हो जाते हैं along the equator in metaphase. Okay भाई साहब, फिर क्या हो रहा है देखो यहाँ पे, ये देखो माइक्रोट्यूबुल्स आते हैं, काइनेटोकोर के ऊपर अटैच हो जाते हैं और यहाँ पे क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं। क्रोमोसोम क्या हो रहा है बेटा, सेपरेट हो रहे हैं, क्रोमोसोम सेपरेट हो गए। ओके, ये बहुत बात है। तो यही बात हो रही है कि सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट नहीं हुए, क्रोमोसोम सेपरेट हुए। ओके, और इस तरीके से यहाँ पे देखो nuclear membrane and nucleus reappear हो जाता है एनाफेज में, सेपरेशन होना और अपीयर हो जाना, ये डाइड ऑफ सेल बना, दैट इज दो सेल बने। अब क्या होता है मियोसिस टू में, ये तो रहा मियोसिस वन, सही है। अब बात करते हैं कि मियोसिस टू में क्या होगा वो भी हम देखेंगे। ये थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। और मियोसिस टू बहुत ही सिंपल है। देखो प्रोफेज टू से मियोसिस स्टार्ट होता है, जहां पे क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होगा। कितने क्रोमोसोम दिखाई देंगे, इसके पास 23 क्रोमोसोम है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाता है। मेटाफेज में देखो सब लोग अलाइन हो गए हैं। ओके ओके, और अब एनाफेज में देखो क्या होता है, क्रोमेटिड सेपरेट हो रहे हैं। इसके पहले एनाफेज वन में क्रोमोसोम सेपरेट हुए, एनाफेज टू में क्रोमेटिड्स सेपरेट हुए हैं। सही बात है। ओके, चलो वही देख लेते हैं। सो मियोसिस वन के बाद इंटरकाइनेसिस नाम की स्टेज है, देखो क्या कहती है इसके बारे में। This stage last, this stage between the two meiotic division is called interkinesis, which is a short lived stage. There is no replication of DNA during the interkinesis. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसके ऊपर एमसीक्यू आएगा, मतलब आएगा, सही है कि डीएनए एक ही बार डुप्लीकेट होगा, दो दो बार डीएनए का डुप्लीकेशन नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बात कर रहे हैं आगे, let's talk about meiosis two. Let's talk about meiosis two. Prophase 2, in contrast to meiosis 1, meiosis 2 res-, resembles a normal mitosis. The nuclear membrane disappear हो जाता है, chromosome again become compact. Metaphase 2 में क्या होता है देखो, chromosome align at the equator, बिल्कुल माइटोसिस जैसा है। Microtubule spindle gets attached to the kinetochore of the sister chromatid, और एनाफेज में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो जाएंगे, सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो जाते हैं। टीलोफेज 2 में क्या होता है, two groups of the chromosome once again get enclosed by the nuclear envelope. Cytokinesis follows, resulting in a tetrad of a cell. अब दो सेल डिवाइड कर दे तो चार सेल बनेंगे, दो सेल डिवाइड होंगे। This is called as a tetrad of a cell. What is the significance of a meiosis? हमने इसे रिडक्शन डिवीजन कहा, तो एनसीईआरटी कहते हैं कि भाई गमेट्स बन जाते हैं, हैप्लॉइड गमेट बन जाते हैं, और इसके वजह से हैप्लॉइड बने, इसलिए आपका क्रोमोसोम नंबर मेंटेन हो जाता है। मेल के गमेट के पास 23 क्रोमोसोम है, फीमेल के गमेट के पास 23 क्रोमोसोम है। जर्म सेल में मियोसिस डिवीजन हमें दिखाई देती है, ये दोनों गमेट फ्यूजन है, 46 क्रोमोसोम आपका बन जाएगा, तो आपने मेंटेन कर लिया 46 क्रोमोसोम आपके। सही बात है। मियोसिस 1 और मियोसिस 2 का यहाँ पे देखते हैं what is the difference. Synapsis यहाँ पे फॉर्म होता है मियोसिस 1 में, यहाँ पे कोई सिनेप्सिस नहीं होता है।
क्रॉसिंग ओवर मियोसिस वन में होता है, मियोसिस टू में नहीं होता। मेटाफेज वन में पेयर्ड होमोलोगस क्रोमोसोम अपीयर होते हैं, यहाँ पे क्या होता है, in metaphase sister chromatids lies at the equator, सही बात है। In anaphase one paired homologous chromosome separate and move towards the opposite pole, यहाँ पे सिस्टर क्रोमेटिड्स सेपरेट हो जा रहे हैं। At the end of meiosis one दो हैप्लॉइड सेल फॉर्म होते हैं, at the end of meiosis two four haploid cell form होते हैं। इस तरीके से बेटा थोड़ा चैप्टर ये कॉम्प्लेक्स है, अगर मैं I would strongly advise you कि एक बार इसका सी थ्री सीरीज का आप लेक्चर देखिएगा तो बहुत अच्छे से आपको विजुअल्स क्लियर हो जाएंगे बेटा। ओके, चलो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। टेलीग्राम चैनल पे जाइए या biology bomb NEET इस नाम से आप टेलीग्राम पे सर्च कीजिए, आपको ये PowerNotes मिल जाएंगे। और मस्त पढ़ाई करें, है ना, खुश रहे बेटा, मस्त पढ़ाई करो, अपने टारगेट को हिट कर देना है, राइट। चलो लव यू बेटा, टेक केयर, बाय बाय।